हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करते हैं आज के एक नए अपडेट वीडियो में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि beltron BPSM 2131 कैंडिडेट जो है वो पास आउट हुए थे, उसका फाइनल मेरिट लिस्ट जो है वो उसका प्रकाशन आज या कल यानी एक से दो दिन में जो है वो आपको प्रकाशित हो जाएगा। तो फाइनल मेरिट लिस्ट जो प्रकाशित होगा वो 100% आरक्षण रोस्टर के अनुसार जो है वो उसको क्रमबद्ध किया जाएगा सीरियल नंबर के अनुसार। तो जो सीरियल नंबर होगा उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट का पहला निर्माण हो गया beltron का, उसके बाद जो है वो आपको बिहार के विभिन्न कार्यालय में जो भी कार्यालय है, ऑफिस है, उसको उसमें अधियाचना के अनुसार जिस विभाग में जितना पोस्ट रहेगा उसके अनुसार जो है वो ज्वाइनिंग कराया जाएगा, यानी प्रतिनियुक्ति का जो कार्य है जो वो प्रारंभ किया जाएगा। जैसा कि पहले एक वीडियो में हम बताए थे कि दिसंबर के सेकेंड वीक में जो है वो वो प्रतिनियुक्ति की प्रक्रिया जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि बिहार के जितने भी कार्यालय है उसमें कौन-कौन से ऐसे विभाग है जिसमें कितना पोस्ट खाली है और जो इक्कीस सौ इकतीस अभ्यर्थी है, कैंडिडेट है, उसका ज्वाइनिंग जो है वो आपको कौन-कौन से विभाग में होने वाला है। तो मेरे पास लगभग टोटल 2500 ऐसे विभाग का आंकड़ा है, पोस्ट का वैकेंट खाली का आंकड़ा है, यानी ऑफिशियल पीडीएफ है, और जिसके माध्यम से आज हम बताने वाले हैं कि कौन से विभाग में कितना पोस्ट जो है वो खाली है। तो वीडियो में बने रहें और अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपको पता चल सके कि कौन से विभाग में कितना पोस्ट खाली है और आपका ज्वाइनिंग जो होगा वो कौन से विभाग में होने वाला है। तो टोटल 2131 अभ्यर्थी है और मेरे पास लगभग 24 से 2500 का आंकड़ा है। तो अगर ज्वाइनिंग की प्रक्रिया होती है, शुरू होती है, तो लगभग सभी का नियोजन जो है वो एक साथ भी होने की पूर्ण संभावना है। तो वीडियो में बने रहें। हम चलते हैं ऑफिशियल पीडीएफ की ओर, जिसमें आपको बताते हैं कि कौन से विभाग में कितना पोस्ट खाली है। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहें और मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी जानकारी हो सके। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले चलते हैं ऑफिशियल पीडीएफ में। तो दोस्तों, जैसा कि हमने पहले बता चुके हैं कि हमारे पास लगभग 2400 से 2500 टोटल DEO की वैकेंट की सीट का विवरण है। तो जैसे कि पंचायती राज डिपार्टमेंट हो गया, जन्म मृत्यु यानी योजना एवं विकास विभाग हो गया, अंचल में हो गया, पीआरडी डिपार्टमेंट हो गया, इस तरह से लगभग 2400 से 2500 तक का आंकड़ा जो है वो टोटल डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट का जो है वो वैकेंट का हमारे पास लिस्ट है। तो सबसे पहले देखते हैं, जैसा कि आपको पीडीएफ दिख गया होगा, योजना एवं विकास विभाग, जिसके अंतर्गत जो है वो आपको जन्म एवं मृत्यु का रजिस्ट्रीकरण करना है एवं सांख्यिकीय विभाग का जो भी आंकड़ा रहता है उसको आपको प्रविष्ट करना है और उसके कार्यों का जो है वो निर्वहन करना है। तो चलते हैं ऑफिशियल लेटर में क्या कह रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, योजना एवं विकास विभाग पटना दिनांक 28 है ना, नवंबर 2023 का जो है वो एक लेटर आपको देखने को मिल गया होगा। इसमें प्रेषक हैं संजय कुमार पसारी, है ना, निदेशक सह मुख्य रजिस्ट्रार जन्म और मृत्यु का जो है सबसे हेड मुख्य रजिस्ट्रार वो संजय कुमार पंसारी सर हैं। उनके द्वारा सेवा में जो है वो प्रबंधक निदेशक जो है beltron के उसको लिखा गया है Bihar state electronics development corporation limited, Beltron Bhavan, Shastri Nagar, Bihar, Patna. तो जो ये मुख्य रजिस्ट्रार सर हैं संजय कुमार पसारी, वो beltron को एक पत्र लिखा जा रहा है और विषय में आपको साफ-साफ दिख जाएगा यहाँ पे कि जन्म और मृत्यु रजिस्ट्रीकरण एवं अन्य सांख्यिकीय कार्यों में सहयोग प्रखंड स्तर पर डाटा एंट्री ऑपरेटर की सेवा उपलब्ध कराने के संबंध में। तो इस तरह से प्रसंग जो है वो तेईस दिनांक छब्बीस छः दो हज़ार तेईस के आलोक में जो है वो ये लेटर निकाला गया है। और नीचे आप देख सकते हैं महाशय उपर्युक्त विषय के संबंध में कहना है कि अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय योजना एवं विकास विभाग बिहार पटना द्वारा जन्म और मृत्यु रजिस्ट्रीकरण जैसे अनिवार्य सेवा, यानी जन्म और मृत्यु का जो है वो कार्य हमेशा जो है वो लगा ही रहता है, अनिवार्य सेवा है। इसके लिए कह रहा है कि साथ ही बी एस डी एम एस अंतर्गत आंकड़ों का संग्रहण, कृषि सांख्यिकी, फसल कटनी का प्रयोग, मूल्य सांख्यिकी, विधिक सांख्यिकी से संबंधित कार्यों का अनुसरण किया जाता है। यानी इस विभाग के अंतर्गत आप देख सकते हैं कि जन्म और मृत्यु जैसे अनिवार्य सेवा के साथ साथ आपको बी एस डी एम एस अंतर्गत जो है वो उसका आंकड़ा का संग्रहण करना है। कृषि है ना सांख्यिकी, फसल कटनी का प्रयोग, मूल्य है ना सांख्यिकी और विविध सांख्यिकी से संबंधित कार्यों का जो है वो अनुसरण जो है वो किया जाता है। उक्त आंकड़ों के संकलन में डिजिटाइजेशन एवं पोर्टल पर जो है वो अपलोडिंग का भी कार्य में जो है वो आपको सहयोग करना है। राज्य के सभी पाँच सौ चौंतीस यानी टोटल पाँच सौ चौंतीस प्रखंड है, तो सभी प्रखंड में एक एक डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो है ये पोस्ट पाँच सौ चौंतीस जो है वो खाली है। इसमें कह रहा है कि प्रखंडों के लिए आवश्यकता की आधारित डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी संविदा की सेवा प्राप्त किया जाना है। जिला स्तर पर नोडल पदाधिकारी की विवरणी जो है वो अनुलग्नक क में एवं जिला अंतर्गत प्रखंडों की सूची का अनुलग्न जो है वो आवश्यक कार्यार्थ संलग्न है। उक्त के अनुरोध है कि राज्य के सभी पाँच सौ चौंतीस प्रखंडों के लिए डाटा एंट्री ऑपरेटर की संविदा की सेवा तत्काल एक वर्ष के लिए प्रखंड स्तर पर यथाशीघ्र उपलब्ध कराया जाए।
एवं सभी डाटा एंट्री ऑपरेटरों की संविदा का अपने स्तर से प्रखंड आवंटित करते हुए इसकी सूची अधोहस्ताक्षरी यथा संबंधित जिला सांख्यिकी कार्यालय को लक्ष्य कराया जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल 534 जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर की ये योजना एवं विकास विभाग में जो है वो वैकेंट है और इसमें आपको वहाँ beltron से ही आपको टोटल 534 जो प्रखंड है वहाँ का लिस्ट जो है वहीं से आपको प्राप्त हो जाएगा। जैसा कि लेटर में आपको बताया जा रहा है वहीं से आवंटित हो जाएगा। और संबंधित जिला को यानी जितने भी जिला है वहाँ उस जिला में आपको लिस्ट जो है वो भेज दिया जाएगा और जिसका भी नियोजन होगा वहाँ जाकर फिर इसको ज्वाइन करना है। तो इस तरह से ये जो है वो पहला था हमारा 534 जो है वो पोस्ट योजना एवं विकास विभाग है ना, जिसके अंतर्गत जो है वो टोटल 534 पोस्ट खाली था। तो ये इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हम। इसके बाद दोस्तों दूसरा जो है वो हमारा यहाँ पे आप देख सकते हैं गृह विभाग की ओर से जो है वो एक लेटर है, उसके अंतर्गत डाटा एंट्री ऑपरेटर की आवश्यकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कारा एवं सुधार सेवाएँ निरीक्षालय गृह विभाग कारा की ओर से यानी जेल में जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर की आवश्यकता है। यहाँ आप देख सकते हैं राजीव कुमार सिंह सहायक कारा निरीक्षक है ना, कारा एवं सुधार सेवाएँ बिहार पटना और सेवा में अधीक्षक सभी केंद्रीय कारा, कारामंडल उपकारा है ना एवं मुक्त कारागार बक्सर। यहाँ पे आप देख सकते हैं राज्य के काराओं में डाटा एंट्री ऑपरेटरों की प्रतिनियुक्ति के संबंध में यहाँ पे है ना निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि विभागीय स्वीकृता आदेश संख्या जो है वो यानी विभाग से है ना स्वीकृति मिल गया है, उसका संख्या पचास बयालीस है और दिनांक छः नौ दो हज़ार सत्रह द्वारा राज्य के सभी काराओं हेतु डाटा एंट्री ऑपरेटर का निम्न रूपेण पद स्वीकृत किया गया है। यानी टोटल आप देख सकते हैं केंद्रीय कारा में आठ है है ना, भीसी कारा में दो टोटल कुल, यानी इस तरह से आप देख सकते हैं मंडल कारा उपकारा लगा करके टोटल यहाँ पे चार सौ इक्यासी DEO की जो है वो पोस्ट जो है वो आपको यहाँ पे वैकेंट है, टोटल चार सौ इक्यासी। इस तरह से अगर आप नीचे देखिएगा तो यहाँ पे आपको बताया गया है मंडल कारा उपकारा के है ना अंतर्गत यहाँ अतः उपरोक्त के आलोक में अनुरोध है कि beltron द्वारा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि beltron द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर की सेवा ऑनलाइन तथा ऑफलाइन के माध्यम से विभिन्न विभागों को उपलब्ध कराई जा रही है। अतः राज्य के काराओं द्वारा अपने स्तर पर आवश्यकता अनुसार हैं कि आवश्यकता अनुसार स्वीकृत पद के विरुद्ध beltron के माध्यम से डाटा एंट्री ऑपरेटर की सेवा ऑनलाइन माध्यम से प्राप्त की जा सकती है। यानी इसमें जो है वो टोटल चार सौ इक्यासी पोस्ट है, उसको beltron के माध्यम से ही आपको ये डाटा एंट्री ऑपरेटर की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। तो ये आपको गृह विभाग की ओर से जो है वो आपको निकल के आ रहा था। टोटल आप देख सकते हैं यहाँ चार सौ इक्यासी जो है वो पोस्ट है गृह गृह विभाग में। इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है वो हमारा अगला जो वैकेंट पोस्ट है वो आपको राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से है। यहाँ आप देख सकते हैं प्रेषक सहायक निदेशक भू अभिलेख एवं परिणाम बिहार पटना सेवा में प्रभारी मानव संसाधन beltron शास्त्री नगर पटना, यानी beltron को जो है वो एक पत्र लिखा जा रहा है। इसमें कह रहा है कि विभिन्न बंदोबस्त कार्यालय हेतु डाटा एंट्री ऑपरेटर की सेवा उपलब्ध कराने के संबंध में, यानी जितने भी बंदोबस्त कार्यालय है उसमें यानी टोटल पाँच सौ चौंतीस अंचल है, तो पाँच सौ चौंतीस जो है वो बंदोबस्त कार्यालयों में जो है वो आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो है वो कह रहा है। निर्देशानुसार उपयुक्त विषय के संबंध में कहना है कि नियंत्रणाधीन विभिन्न बंदोबस्त कार्यालयों में कार्य की महत्ता को देखते हुए दक्ष एवं अनुभवी डाटा एंट्री ऑपरेटर की सेवा की आवश्यकता है। अतः उक्त अनुरोध है कि संलग्न अनुसूची के संबंधित कार्यालयों में जिला पैनल से एवं दक्ष अनुभवी डाटा एंट्री ऑपरेटर की सेवा जो है वो उपलब्ध कराने की कृपा की जाए। तो इस तरह से टोटल पाँच सौ चौंतीस जो है वो आपको राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में भी जो आपको देखने को मिल जाएगा। ये आपको वैकेंट जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो है रिक्तियाँ है। इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट जो है वो हमारा आपको अंचल में ही है, यानी बिहार के जितने भी अंचल है पाँच सौ चौंतीस है उसमें भी है। आपको यहाँ पेपर कटिंग के माध्यम से आप देख सकते हैं और इसका लेटर भी आया था, तो लेटर के माध्यम से भी हम उस समय एक वीडियो में बनाकर बताए थे आप लोगों को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाँच सौ चौंतीस अंचलों में एक हज़ार अड़सठ डाटा एंट्री ऑपरेटर है ना, ऑपरेटरों की बहाली होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पाँच सौ चौंतीस अंचल जो है उसमें टोटल दो दो करके यानी टोटल एक हज़ार अड़सठ डाटा एंट्री ऑपरेटर की आवश्यकता था, जिसमें एक एक डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो बहाली जो है वो आपको हो गया है। और वैकेंट सीट जो यानी टोटल पाँच सौ चौंतीस अंचल है तो पाँच सौ चौंतीस ये अभी खाली है। इसमें दो दो डाटा एंट्री ऑपरेटर चाहिए था किसमें, लेखागार भवन, यानी सभी अंचल में जो है वो आपको एक लेखागार भवन बनाया गया है जिसमें दो दो डाटा एंट्री ऑपरेटर की आवश्यकता था, जिसमें एक एक डाटा एंट्री ऑपरेटर को बहाल कर दिया गया है beltron के माध्यम से ही। और अभी वर्तमान जो खाली है वो आपको पाँच सौ चौंतीस जो है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर ये अंचल में चाहिए। किसके लिए, तो लेखागार भवन में है ना चाहिए ये डाटा एंट्री ऑपरेटर को। इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं पीआरडी डिपार्टमेंट में, यानी पंचायती राज डिपार्टमेंट में। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट हम देखते हैं पंचायती राज विभाग की ओर से जो वैकेंट अभी खाली है पोस्ट, उसको वर्तमान में कितना पोस्ट खाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पंचायतों में यहाँ आप देख सकते हैं पंचायतों में नौ हज़ार उनतीस पदों पर होगी बहाली। तो ये अलग अलग पोस्ट है अलग अलग यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आप एक नज़र में देख सकते हैं पदों की संख्या। लेखापाल सौ IT सहायक के लिए सात हज़ार सत्रह, कार्यपालक सहायक एवं डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए तीन सौ छब्बीस और प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी के लिए दो सौ छियासठ और ग्राम कचहरी सचिव के लिए चौदह सौ बीस। तो ये टोटल जो है वो लगभग आठ हज़ार जो है वो ग्राम पंचायत है, उसमें सात हज़ार सत्रह लेखापाल सौ IT सहायक के लिए आपको ये कॉन्टैक्ट पे बहाल होंगे। इसी के साथ जो है वो आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि तीन सौ छब्बीस जो है वो कार्यपालक सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर और दो सौ छियासठ प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारियों का जो है वो नियोजन होगा। तो ये पंचायती राज विभाग में जो है वो आपको तीन सौ छियासठ जो है वो यहाँ पे सॉरी सौ छब्बीस जो है वो पोस्ट देखने को मिल जाएगा।
तीन।
तो अगर एक नज़र में अगर हम बात करते हैं कि कुल कितना पोस्ट हुआ तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों एक नज़र में अगर हम इसको बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि योजना एवं विकास विभाग है ना, यहाँ योजना एवं विकास विभाग जन्म मृत्यु के लिए जो है वो आपको पाँच सौ चौंतीस जो है वो आपको पोस्ट चाहिए। गृह विभाग में आपको कारा जेल के लिए चार सौ इक्यासी पोस्ट चाहिए और राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में हमने बताया पाँच सौ चौंतीस जो है वो पोस्ट खाली है। इसी के साथ सभी अंचल में जो है वो आपको लेखागार भवन है, उसके लिए पाँच सौ चौंतीस जो है वो आपको अभी पोस्ट खाली है। और पंचायती राज विभाग में जो है यानी पीआरडी डिपार्टमेंट में आपको 326 जो है वो पोस्ट खाली है। इस तरह से अगर आप टोटल को ऐड कीजिएगा तो 2409 जो है वो आपको पोस्ट अभी टोटल जो है वो देखने को मिल रहा है। इसमें बिहार के केवल पाँच डिपार्टमेंट में जो है वो आपको 2409 डाटा एंट्री ऑपरेटर की ज़रूरत है। तो एक नज़र अगर देखा जाए तो अभी beltron के माध्यम से जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो नियुक्ति होना है बीपीएसएम के माध्यम से जो कार्यपालक सहायक थे उसका फाइनल मेरिट लिस्ट जो है वो आपको इक्कीस सौ इकतीस का बनने जा रहा है और टोटल जो है वो आपको चौबीस सौ नौ पोस्ट खाली है। तो अगर एक साथ सभी का नियोजन होना चाहना अगर चाहे विभाग तो वो भी करा सकता है, इसके लिए आपको एकजुट होना पड़ेगा और beltron पे दबाव दे करके आप एक साथ भी नियोजन जो है वो सभी का करवा सकते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं टोटल इक्कीस सौ इकतीस के लिए यहाँ चौबीस सौ जो है वो पोस्ट खाली है और इस तरह से ये वीडियो जो है वो के माध्यम से आपको हमने ये पोस्ट के जितना खाली है उसके बारे में हमने बताया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और एक लाख एक और एक सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम मोटिवेट हो सके और इसी तरह का न्यूज़ नोटिस जो है वो आपके साथ लेकर आएँ। तो फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।